Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम पूजा मालविया है और मैं आपका सभी का इस चैनल पे स्वागत करती हूँ। ये वीडियो एक इन्फॉर्मेशन देना था जो कि बिहार सर्विस पब्लिक कमीशन की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ है 16 तारीख आज की डेट में ही। और ये नोटिस है जो कि सब परेशान थे कि क्या पेपर आना है, कैसा पेपर आना है, क्योंकि लास्ट जो नोटिफिकेशन आया था उसमें 120 नंबर के में उन्होंने क्या कर दिया था, उन्होंने कर दिया था लैंग्वेज को, तो अब भाषा को कर दिया था। तो सब बड़े कन्फ्यूजन में थे कि क्या सिर्फ 40 नंबर की ही सिर्फ जीके, जीएस और साइंस और मैथ्स वगैरह आनी है और बाकी भाषा आनी है। तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएटेड था सबके मन में। तो कहीं ना कहीं टीचर्स के मन में भी कन्फ्यूजन था कि आखिर ये हुआ क्या, कुछ मिसप्रिंट है कि क्या है। तो अब वापस से उन्होंने नोटिफिकेशन निकाल दिया है, एक संशोधन निकाल दिया है कि भाई ऐसा ऐसा है, अभी ये चीज़ें हैं। तो अब उन्होंने कुछ सही तरीके से निकाला है, एक प्रॉपर सिस्टमेटिक वे से निकाला है। तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे। और वीडियो में को आप पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पे एनसीईआरटी, एससीईआरटी से रिलेटेड कंटेंट, साथ ही साथ समरी के फॉर्म में मैंने एनसीईआरटी class 6 की अपलोड कर दी है, क्लास सेवन्थ की मैं प्रिपेयर कर रही हूँ और 2-3 दिन में आपके पास क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी समरी के फॉर्म में आ जाएगी। और फ्लो चार्ट के फॉर्म में मैंने बाईलिंगुअल पढ़ाया है, इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम को ध्यान में रखते हुए, तो और बोर्ड पे पूरा एक्सप्लेन किया है, तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही साथ वन लाइनर की सीरीज़ भी मेरी चल रही है। इस वन लाइनर की सीरीज़ में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो सारे मैंने उसमें उसको अपडेट करती रहती हूँ, उसको डालती रहती हूँ, तो उस सीरीज़ से भी आप ज़रूर जुड़िएगा। साथ ही साथ एमसीक्यू क्वेश्चंस भी हैं जो कि मैंने डाले हुए हैं चैनल पे, उसको भी आप देखिएगा। चैनल नया है, चीज़ें अभी ज़्यादा नहीं हैं, पर चीज़ें धीरे धीरे डलती चली जाएंगी और आपको कहीं ना कहीं उस पर हेल्प मिलेगी, कंटेंट आपको सही मिलेगा, ऑथेंटिक मिलेगा। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो बीपीएससी वर्ग एक से कक्षा एक से पाँच तक की ये बात चल रही है, जो कि अभी दोबारा से नोटिस निकाला है 16 तारीख को। 27/2023 की नियुक्ति जो है इसके बारे में बात चल रही है। आपके आज से रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो गए हैं, फॉर्म फिलिंग भी होने स्टार्ट हो गई है, 25 तारीख लास्ट डेट है। तो कुछ वेबसाइट में थोड़ा सा इशू आ रहा है, बहुत ज़्यादा बिजी जा रही है, तो थोड़ा वेट कर लो, एक दो दिन हो जाएगा, सबका फॉर्म फिल हो जाएगा, बस सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रख लो तब तक। तो देखो एग्जाम जो है वापस से ढाई घंटे का ही है, डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स और नेगेटिव मार्किंग नहीं, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब देखो पेपर जो है वो विद्यालय अध्यापक का भाग एक और भाग दो है। पेपर दो भागों में डिवाइड होगा। पहला भाग अगर आप क्लियर करोगे तभी दूसरा भाग आपका चेक होगा, मतलब पहला भाग जो है वो क्वालिफाइंग नेचर का है, उसको आपको क्लियर करना ज़रूरी ही है। और पहला भाग रखा गया है तीस मार्क्स का, तीस मार्क्स का भाग है, तीस क्वेश्चंस है। अब तीस में से आपको तीस क्वेश्चंस करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब कर दो, कोई ऐसी बात नहीं है, मतलब तीस में से तीस नहीं लाना है, उसमें क्वालिफाई करना है, तीस प्रतिशत मार्क्स लेके आने हैं, मतलब दस नंबर से कम।
तो आपको इसमें जो भाषा आएगी इंग्लिश, हिंदी या उर्दू या बांग्ला, ऐसे करके आपको चॉइस रहेगी। आपको जो इसमें करना होगा आप अपने हिसाब से चॉइस आपकी लैंग्वेज के हिसाब से रहेगी। तीस परसेंट ही मार्क्स इसमें से आपको लेने हैं। और ये अगर ये ओके हुआ यहाँ से, जब यहाँ से ओके हो जाएगा तभी जाके एग्जामिनर यहाँ का मतलब कंप्यूटर जो ओ एम आर शीट है वो आगे जाके चेक होगी, ठीक है। अब देखते हैं भाग दो। भाग दो जो है वो 120 नंबर का बचता है, जिसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन थी। पिछला जो नोटिफिकेशन आया था वो सिर्फ भाषा को लेके था, तो कुछ अलग ही सा था वो, बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा था कि अभी कौन सी हिंदी, कौन सी उर्दू, कौन सी क्या देने वाले हैं। तो अब देखो भाग दो में, भाग दो में आपका सामान्य अध्ययन है। सामान्य अध्ययन में हर वो चीज़ आ जाती है जो आपके चारों तरफ है, तो मतलब सामान्य ज्ञान हो जाएगा, करंट अफेयर्स हो जाएगी, भूगोल हो जाएगी, पॉलिटी हो जाएगी, आपकी एनवायरनमेंट हो जाएगी, पर्यावरण हो जाएगा, आपकी गणित हो जाएगी। तो मतलब वो सारी चीज़ें जो एक छोटा बच्चा अपने आसपास देखता है, तो वो सारी चीज़ें आपकी इसमें आ जाएंगी। तो देख लेते हैं एक बार, गणित हो गया प्राथमिक स्तर का, फिर मानसिक क्षमता परीक्षण, फिर सामान्य जागरूकता, फिर विज्ञान, फिर सामाजिक विज्ञान, फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इंडियन नेशनल मूवमेंट से भी बहुत क्वेश्चंस आएंगे, भूगोल और पर्यावरण। और जो क्वेश्चन का लेवल रहेगा वो S C R T, N C E R T based रहेगा, तो आप एन सी ई आर टी की बुक को नहीं छोड़ सकते हैं। तो आपको मेरे चैनल पे भी एन सी ई आर टी की बुक्स की समरीज, N C E R T books के टॉपिक्स, आपको छोटे छोटे टॉपिक्स, रेस्पिरेशन, डाइजेशन, सर्कुलेशन, ऐसे करके छोटे छोटे टॉपिक्स भी आपको मेरे चैनल पे मिलेंगे। आप ज़रूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाकर ज़रूर विजिट करिएगा। और साथ ही साथ ये क्वेश्चन जो होंगे एमसीक्यू फॉर्म में होंगे, नो नेगेटिव मार्किंग। तो मेन जो बात है कि पेपर जो है वो एनसीईआरटी, एससीईआरटी बेस्ड होगा, तो आपको जो मैं कंटेंट भी कराने करा रही हूँ यहाँ पे वो भी एससीईआरटी, एनसीईआरटी बेस्ड ही करा रही हूँ। तो I hope आपको ये जो इन्फॉर्मेशन है ये कुछ समझ आई होगी, जो कन्फ्यूजन था वो दूर हुआ होगा। अब एक और बात अभी चल रही है कि जो जिनका जो फॉर्म में थोड़ी गड़बड़ी हो गई है उनका भी ये ओपन कर दें और वो लोग भी फॉर्म की गड़बड़ी को ठीक कर दें। तो देखते हैं क्या करते हैं। ये तो भाई सर्वे सर्वा है सब गवर्नमेंट वाले, ये तो जो करेंगे उसको मान्य करना ही पड़ेगा, कोई चारा नहीं है। तो चलिए तब तक के लिए बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं आपके इस नए एग्ज़ाम के लिए, इस नए पद के लिए जो कि जोड़े गए हैं, और आप जो, जो लोग रह गए हों वो सिलेक्ट हो जाए। मेरी सारी शुभकामनाएं आप सब लोगों के साथ है, सारे दोस्तों के साथ है। और प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जुड़, चैनल पे जुड़ जाइएगा प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है। आपको यहाँ से अच्छा कंटेंट और काम का कंटेंट मिलेगा, इतना मेरा वादा है। तो बहुत बहुत आभार आपका, धन्यवाद।